नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, क्या आप जानते हैं इस अद्भुत चमत्कारी मधुमेह को जड़ से खत्म करने वाले घरेलू उपाय को? जी हाँ, ये बहुत ही कारगर उपाय है। आइए इसी के बारे में आज हम सभी जानते हैं। 20 वर्षों से डायबिटीज झेल रहे एक 65 ईयर की महिला जो दिन में दो बार इंसुलिन लेने को विवश थीं, आज इस रोग से पूर्णतः मुक्त होकर सामान्य संपूर्ण आहार ले रही हैं। जी हाँ, मिठाइयाँ भी। डॉक्टरों ने उस महिला को इंसुलिन और अन्य ब्लड शुगर कंट्रोल करने वाली दवाइयाँ भी बंद करने की सलाह दी है। और एक खास बात, चूँकि केवल दो सप्ताह चलने वाला यह उपचार पूर्णतः प्राकृतिक तत्वों से घर में ही निर्मित होगा, अतः इसके कोई दुष्प्रभाव होने की रत्ती भर भी संभावना नहीं है। मुंबई के किडनी विशेषज्ञ एक डॉक्टर का कहना है और दृढ़ता से वो कहते हैं कि धैर्य के साथ इस औषधि के व्यापक प्रयोग किए गए तो आप आश्चर्यजनक रूप से ठीक हो जाएंगे। आपको बिलीव भी नहीं होगा कि आप 100% सही हो गए। अतः आग्रह है कि इस उपयोगी उपचार को अधिक से अधिक प्रचारित करें, जिससे अधिक से अधिक लोग लाभान्वित हो सकें। देखिए, ये कितनी आसान औषधि है जिसको आप घर पर ही बना सकते हैं। आइए इसके बारे में जानते हैं कि सबसे पहले आपको क्या-क्या चाहिए होगा, इसके लिए ज़रूरी आवश्यक सामग्री क्या-क्या होगी। गेहूं चाहिए होगा आपको 100 ग्राम, वृक्ष से निकली हुई गोंद चाहिए होगी 100 ग्राम, जौ चाहिए होगा 100 ग्राम, कलौंजी चाहिए होगा 100 ग्राम। ये सामग्रियां आप एकत्रित कर लीजिए। अब इसकी निर्माण विधि को जानते हैं। सभी सामग्री को 5 कप पानी में रख दीजिए। आग पर इन्हें 10 मिनट उबालिए। इसे स्वयं ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने पर इसे छानकर पानी को किसी बोतल या जग में सुरक्षित रख दीजिए। अब इसके उपयोग की विधि को जानते हैं, क्योंकि ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। 7 दिन तक एक छोटा कप पानी प्रतिदिन सुबह खाली पेट लेना है आपको। अगले सप्ताह एक दिन छोड़कर इसी प्रकार से सुबह खाली पेट पानी लेना है। मात्र 2 सप्ताह के इस प्रयोग के बाद आश्चर्यजनक रूप से आप पाएंगे कि आप सामान्य हो चुके हैं और बिना किसी समस्या के अपना नियमित सामान्य भोजन आप ले सकते हैं। जी हाँ, तो ये डायबिटीज़ का बहुत ही कारगर देशी इलाज है। बस घरेलू इलाजों में एक बात का ख्याल रखना होता है कि होममेड रेमेडीज़ जो भी होती हैं वो अपना कार्य पूरा करने में थोड़ा वक्त लेती हैं। जी हाँ, इसको करने में आपको थोड़ा वक्त लगता है। अगर आप इन औषधियों का निरंतरता के साथ प्रयोग करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी बीमारी जो है वो छूमंतर हो जाएगी, यानी कि गायब हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही कारगर औषधियाँ होती हैं जिनके सहारे आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं और इनका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है। जी हाँ, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे हम एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।